हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आप सब भी ठीक ही होंगे, कामना करती हूँ कि आप सब भी बहुत बढ़िया होंगे। तो अभी मैंने व्लॉग शुरू कर दिया है दोपहर से। धूप बहुत हो गई है। वैसे तो मॉर्निंग का तो सारा काम हो गया था, अभी दोपहर का शुरू हो गया है। मम्मी बना रही है नीचे रड़के। ये जो सरसों की लकड़ी होती है तो उन्हीं के रड़के बनाए जाते हैं, इनसे बहुत अच्छी झाड़ू लगती है। वैसे ये ज़्यादा मज़बूत वाली नहीं है, पर फिर भी थोड़े बहुत दिन तो इनसे काम चल ही जाएगा। इनको पानी में भिगो के रख देंगे तो अच्छे से चलेंगे। फिर पानी में भिगो के इनसे झाड़ू लगाएँ तो ज़्यादा चल जाते हैं, उससे मुलायम हो जाते हैं, नहीं तो फिर ये बहुत ही कैडे रहते हैं। और इधर बंदर की पलटन भी बैठी हुई है छत पे, ये भी ताक में रहते हैं। वैसे तो मॉर्निंग का सारा काम ही हो गया था, बस बर्तन रह गए थे। तो बर्तन धोने के बाद मैंने रई भी लगा दी है और अभी दूध भी बिलोना है और उसके साथ साथ ही मुझे दोपहर के खाने की भी तैयारी करनी है। और वैसे मॉर्निंग का भी सारा काम फिनिश हो चुका है। मैंने ये लौकी छील कर रख दी है, इनको मैंने पानी में रख दिया था धोने के लिए। थोड़ी सी मुझे ये वाली ख़राब सी लग रही है, इसको काट लूँगी वहीं से। और अभी मुझे इसको कसना भी है कद्दूकस में। काफ़ी देर तक मैंने इनको पानी में रखा है जिससे कि अच्छे से वॉश हो सके। और अभी बस मैं कद्दूकस लेके आई थी धो के अच्छी तरह से, ये भी धो के लाई थी मांज के। और अभी मैं इसको कद्दूकस कर रही हूँ लौकी को। इसको कसने के बाद मुझे इसको उबालना है, तो पहले इसको कस लेती हूँ। थोड़ा सा मुझे इसमें से काटना भी पड़ेगा, पीछे पीछे से मुझे ये ख़राब लग रहा है। अभी तक मैंने आप लोगों को ये भी नहीं बताया कि मैं इसका आज क्या करूँगी लौकी का। मेरा बहुत दिनों से मन था कि जब लौकी आने लगेगा तब सबसे पहले मुझे इसकी भुज्जी बनानी है। जी हाँ, इसकी मैं बनाऊँगी भुज्जी आलू में डाल के, बहुत टेस्टी लगती है। बहुत दिनों के बाद बना रहे हैं आज और मेरा मन भी कर रहा था काफ़ी दिनों से। अभी मैंने इसको कस लिया है अच्छे से और अभी आलू भी मैंने छील के और अच्छे से धो लिए हैं, इसी में डाल दिए हैं मैंने। बड़े बड़े आलू हैं। तो अभी इसको मैं रख दूँगी उबलने के लिए, थोड़ा सा नमक डाल के। तो इसको मैं बंद कर देती हूँ पानी डाल के और नमक डाल के। तो ये एक सिट्टी में, एक सिट्टी में ही हो जाएँगे वैसे तो, पर मैं दो लगा लूँगी क्योंकि आलू बड़े बड़े हैं, इस वजह से दो सिट्टी लगानी पड़ेंगी। और फिर तब तक मैं इसका छोंक तैयार कर लूँगी। तो अभी मैंने यहाँ पे प्याज भी काट ली है, टमाटर, हरी मिर्च ये सब काट के रख लिए हैं। और इधर ये भी उबल चुका है, इसको मुझे छानना है छन्नी में। अभी मैंने इसको छन्नी में डाल दिया है, थोड़ी देर ठंडा हो जाएगा तो मैं इसको निचोड़ लूँगी। लौकी को मैं निचोड़ के लेके आ गई थी। अभी मैंने कढ़ाई रख दिया धो के, इसमें डाल दिया है घी, तीन चार चम्मच घी डाल दिया है। और अभी प्याज भी डाल दिया इसमें कटी हुई, जीरा भी डाल दिया है। तो इनको ब्राउन होने तक मैं इसको चलाती रहूँगी। छोंक हो जाएगा मेरा तो इसमें मैं सूखे मसाले ऐड कर दूँगी। सूखे मसाले मैंने एक जगह करके रखे हुए हैं, धनिया, मिर्च, हल्दी, सौंफ, ये सब। और गरम मसाला बाद में डालना है।
तो पहले मैं इसका छोंक बना लेती हूँ, कटे हुए टमाटर भी डालने हैं। कटे हुए टमाटर ज़्यादा तो मैं पकाऊँगी नहीं आज, क्योंकि इसमें तो अच्छे लगते हैं थोड़े से कच्चे कच्चे से भी। आलू भी गर्म हो रहे थे तो अभी तक मैंने उनको मिक्स नहीं किया है, फोड़ फोड़ के मैश नहीं किया है। तो पहले उनको भी मैश करना है, अभी छोंक भी होता रहेगा, तब तक मैं आलू मैश कर लूँगी। और ये मैंने चमचे से ही कर लिए हैं, क्योंकि गर्म हो रहे थे बहुत ज़्यादा। आटा भी बना के रख लिया है, क्योंकि जब तक मैं इसमें छोंक लगाऊँगी, तब तक आटा भी ठीक सा हो जाएगा, रोटी अच्छी बनेगी। और फिर वैसे भी सब लोग इंतज़ार करते रहते हैं खाने का तो इतना टाइम नहीं होता। इसी बीच मैंने आटा बना के पहले ही रख लिया था इसको छोंक लगाने से पहले ही। तो बस अभी छोंक भी होने वाला है। और मैंने इसमें अभी कुछ नहीं मिलाया है, जो भी मिलाया है छोंक में ही मिलाना है मुझे मसाले। मैंने इसमें कुछ नहीं डाला है, टमाटर डाल दूँगी तब उसके बाद ही नमक डालना है। सूखे मसाले भी मैं छोंक में ही भून लूँगी। अगर आप चाहें तो नमक आलू में पहले भी मिला सकते हैं, बट मैंने बाद में ही मिलाए हैं। मसाले भी बाद में ही डाले हैं सारे। इसमें मैंने बस जब बॉईल किया था, लौकी कसी हुई तो मैंने इसमें तभी थोड़ा सा नमक डाल दिया था और कुछ भी नहीं डाला है। और ऐसे बहुत टेस्टी लगती है। आप लोग भी ट्राई करके देखना और फिर मुझे कमेंट करके बताना कि ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी, पसंद आई कि नहीं। मैंने प्याज भी ज़्यादा बारीक नहीं काटे थे, लंबी लंबी और मोटी मोटी सी काट ली थी। और अभी छोंक हो गया था तो मैंने इसमें सूखे मसाले ऐड कर दिए और टमाटर भी डाल दिया। टमाटर को मैंने कम ही पकाना है। हींग बारीक वाला तो हमारा ख़त्म हो गया और अभी मोटे वाला रखा है, उसको मुझे फोड़ने का आलस है तो इस वजह से हींग किचन में आया ही नहीं, वो अलग रखा हुआ है। देखती हूँ उसको भी पीस के डब्बे में डाल दूँगी। ये तो रोज़ ही ज़रूरत पड़ती रहती है सब्जियों में हींग की। वैसे कुछ दिनों से हींग नहीं डाल रही हूँ। अभी इन सारे मसालों को, टमाटरों को अच्छे से तलने के बाद ही मैं इसमें आलू फ्राई करूँगी। आलू और घिया। सॉरी, हमारे यहाँ घिया भी बोल देते हैं लौकी को। तो ये छोंक होने के बाद फिर मैं इसमें पहले घिया, सॉरी, लौकी डाल दूँगी। उसके बाद फिर आलू फ्राई कर लूँगी अच्छे से, जब तक कि ये ब्राउन ब्राउन से ना हो जाए। जितना भी इनको भूनूँगी उतना ही टेस्टी लगेगा खाने में। तो फिर जिसे लौकी खाने में अच्छी नहीं लगती, लौकी की सब्ज़ी वो ऐसे बना के देखे, ट्राई करके देखिए कितनी टेस्टी लगती है ऐसे। लौकी से ज़्यादा टेस्टी भुज्जी लगती है इसकी। और हम तो बनाते ही रहते हैं, हमारे यहाँ सभी को पसंद है। लौकी कम खाते हैं वैसे, भुज्जी सबको पसंद है। थोड़ी देर सिम आंच पर तलने से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है, खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो बस सब्ज़ी भी तैयार हो जाएगी बन के भुज्जी। उसके बाद बस रोटी बनानी रह जाएगी। फिर ज़्यादा मुश्किल नहीं है भुज्जी बनानी, पिट्ठी की तरह से ही बनती है और टेस्टी बहुत लगती है। एक बार लौकी की सब्ज़ी ऐसे ट्राई करके देखिए, आप बार बार बनाएँगे, बहुत टेस्टी लगेगी, आप लोगों को भी पसंद आएगी ये रेसिपी। और प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कौन कौन ऐसे बनाते हैं, किस किस को लौकी से ज़्यादा इसकी भुज्जी पसंद है, प्लीज़ बताइएगा। बस अभी मैंने इसको भी अच्छे से भून लिया है लौकी को। इसके बाद मुझे इसमें अभी ऐड करने हैं आलू। आलू को मैं अच्छे से इनमें मिला लूँगी, मिक्स कर लूँगी अच्छे से।
दोनों अच्छे से मिक्स हो जाएँगे और अच्छे से भुन जाएँगे। तो इनकी भुज्जी तैयार हो जाएगी बन के। आप लोग भी आ जाइए, खाना तैयार है। रोटी बनाऊँगी गरम गरम, आप लोग भी खा लीजिए। सबसे पहले आप लोगों के लिए, सबसे पहले आप लोग ट्राई करके बताइए कि कैसी बनी है हमारी ये सब्ज़ी, ये रेसिपी। <laughs> बनने के बाद ये ऐसी हो गई है, अभी बिल्कुल तैयार है। इसमें मैंने ऐड कर दिया है गरम मसाला। दोपहर का काम ख़त्म हो गया था, उसके बाद मैंने थोड़ी सी देर रेस्ट किया है और अभी बस सबसे पहले आई हूँ रूम में कपड़ों की तह लगाने के लिए। कपड़े पड़े हुए हैं, आज मैंने कोई भी कपड़े नहीं धुले, कल धोऊँगी। आज मेरा मन नहीं था, आज मैं बीच में ही कपड़ों का काम छोड़ के लेट गई थी, थोड़े देर देर के लिए आराम करने लगी। उसके बाद अभी मैंने चाय भी बना के दे दी है, सबने चाय भी पी ली है और मैं आ गई थी अभी कपड़ों की तह लगाने के लिए। अगर मैं इनकी साथ के साथ तह कर देती हूँ तो रखे जाते हैं, नहीं तो बस फिर ऐसे ही पड़े रहते हैं ये। इनको रखने में आलकस आने लगता है। मैं सोचती हूँ कि प्रेस करने के बाद इनको अच्छे से लगा के रखूँगी। प्रेस करने लगी थी तो उसकी डोरी में भी कुछ हो गया, फॉल्ट हो गया और प्रेस भी नहीं हो पाई। फिर मैंने सोचा इनको तह लगा के रख दूँगी, जब प्रेस ठीक हो जाएगी तभी फिर आ लूँगी इन पे प्रेस। अभी इनको ऐसे ही रख लेती हूँ। और वैसे भी प्रेस करने का टाइम कम ही मिल पाता है, बहुत बार तो ऐसे ही पहन लेती हूँ मैं बिना प्रेस के, जो कम सलवटें आती हैं। जब ज़्यादा सलवटें हो जाती हैं तब तो प्रेस करनी ही करनी होती है। और वैसे भी इन पे तो प्रेस करनी ही पड़ती है, सूती कपड़ों पे बहुत ज़्यादा इनकी इनका भुज्जी सी बन जाती है। ऐसे हो जाते हैं जैसे बछड़े ने चबा दिए हों, ऐसे ही बोलते हैं कि बछड़ू चाबे से हो गए हैं कपड़े, तो ऐसे ही लगते हैं फिर ये बिना प्रेस के। इन पे तो रोज़ ही प्रेस चाहिए, पर कुछ हैं इनमें एक दो ऐसे जो एक दो बार चल जाते हैं बिना प्रेस के भी। वैसे तो रोज़ ही कर लेते हैं, दीदी कर देती हैं, मैं मैं भी नहीं कर पाती हूँ तो वो कर देती हैं। जो मुझे टाइम मिलता है तो मैं कर लेती हूँ। कुछ फ्रेंड्स बोल रहे हैं कि आप अपना पूरे दिन का रूटीन दिखाइए, तो पूरे दिन का रूटीन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। वैसे मुश्किल हो जाता है, पूरे दिन का तो सूट भी नहीं हो पाएगा, इतना सारा काम होता है, कहाँ तक सूट करें इतना काम। काफ़ी काम होता है गाँव में तो। और वैसे भी पूरा दिन मेरे आधी बार, कितनी बार तो मुझे वीडियो भी शूट करने का टाइम नहीं लगता, भूल जाती हूँ।
कपड़ों को तह लगाने के बाद मुझे अपने बालों को कोम करना है, मेकअप करना है, अपना रोज़ वाला ही थोड़ा सा। उसके बाद फिर शाम का खाने का टाइम हो जाता है। अभी मैं शाम के खाने की तैयारी भी जल्दी कर रही हूँ, फिर जल्दी जल्दी सबको भूख लगने लगती है तो इस वजह से जल्दी लग गई थी। आलू काट के मैंने धो लिए हैं अच्छे से, अभी आलू टमाटर को छोंक लगा दूँगी। उसके बाद आप लोगों से थोड़ी सी बातें करूँगी, आप लोगों से बातें भी नहीं हो पाई है अभी तक। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आप सब भी ठीक होंगे, हम भी ठीक हैं। आज दिन है मंगलवार और डेट है आज इक्कीस अप्रैल। तो अभी मैंने आलू को छोंक लगा दिया है, आलू टमाटर को। आलू टमाटर की सब्ज़ी बनाई है शाम के टाइम में। और अभी इवनिंग के बर्तन पड़े हुए हैं, कुछ वो धोने हैं। उससे पहले मैंने सोचा आप लोगों से थोड़ी सी बातें कर लेते हैं। तो बस अभी बर्तन धोऊंगी पहले। आप लोग कह रहे हैं कि अपना मॉर्निंग से लेके पूरे दिन का ही जो आप काम करती हैं वो दिखाइए। तो देखिए वो वीडियो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। पहले भी की है वैसे मैंने, पूरे दिन का तो काम सूट भी नहीं हो पाता, बहुत ज़्यादा काम रहता है। कहाँ तक इतना काम सूट कर पाएंगे, तो जहाँ तक भी हो पाएगा मैं कल देखती हूँ, करूँगी। ये रिंग्स मैंने फिर से निकाल दी है, वीडियो शूट करूँगी मैं अपनी, मैं मॉर्निंग से ही स्टार्ट कर दूँगी। <laughs> तो मैं बहुत कोशिश करती हूँ पर पता नहीं फिर भी कहीं ना कहीं कमी होती है, मेरी वीडियो में होती है, मुझे तो ऐसा लगता है, नहीं तो बाकी सभी यही सब दिखाती हैं। तो चलिए अभी थोड़ा सा काम कर लेते हैं, उसके बाद मिलते हैं आप लोगों से। ये बर्तन इवनिंग के हैं, चाय के, जो चाय पी थी वही सब हैं। तो मैंने सोचा पहले इनको धो लेते हैं, फिर शाम को खाना खाएंगे तो ज़रूरत पड़ेगी इनकी, तब तक कहाँ तक पड़े रहेंगे ये। अभी इनको धो लेती हूँ, सब्ज़ी बनती रहेगी। सब्ज़ी में सीटी आ गई हैं दो, एक तो और लगवानी है, तो तब तक मेरे बर्तन भी धुल जाएंगे। इनको धोने के बाद फिर मुझे दूध भी पकाना है, अभी अंगीठी में आग जलानी है, शाम की जोत भी जलानी है। पहले इनको धोने के बाद शाम की जोत ही लगाऊंगी, उसके बाद जलाऊंगी अंगीठी में आग, फिर पका लूँगी दूध को आराम से बैठ के। फिर बस दूध पकाना रह जाएगा, रोटी बनानी रह जाएंगी, ये काम रह जाएगा, बाकी कुछ नहीं रहेगा।
शाम का खाने का काम तो ख़त्म हो गया था, अभी मैं दूध घोल रही हूँ बच्चों के लिए। बच्चे दूध के लिए बोल रहे थे, उन्हें भूख लग गई है फिर से, तो अभी बस दूध घोल लूँगी, सबके लिए ही घोलना है वैसे। ये गाय का दूध है, इसकी मलाई मैंने उतार के इसमें डाल ली है, अभी इसमें से भी थोड़ा सा लेना है। अभी तो बाद में मैं अभी थोड़ा ही घोलती हूँ, बाद में जब ज़रूरत पड़ती है वो बाद में घोल लेते हैं फिर। पहले थोड़ा ही घोलते हैं क्योंकि ज़्यादा फिर घोल के अगर बच जाए तो फिर वो वेस्ट जाएगा, इस वजह से पहले थोड़ा ही घोलते हैं। इसको घोलने के बाद फिर मैं बच्चों को दे दूँगी। उसके बाद दूध को जमाना है, जामन लगाना है दूध में। जब सब लोग पी लेंगे जामन तो मैं तभी लगाती हूँ, इससे पहले नहीं लगाती हूँ क्योंकि ऐसे पता नहीं चलता कम बत्ती का। तो जब सब लोग पी लेते हैं उसके बाद ही इसको जमाना है। अभी बस बच्चों को दे देंगे पहले घोल के। अभी वैसे थोड़ी हम तो सब बाद में पियेंगे क्योंकि थोड़ी देरी हुई है खाना खाए हुए, बच्चों को ज़्यादा जल्दी लग जाती है। अभी मुझे किचन में थोड़ी सी सफाई भी करनी है, गैस भी अभी गंदी है, गैस को भी साफ़ करना है। रोटी बनाई थी तो इस पर आटा चला जाता है उड़ के, तो मैंने इसमें शक्कर डाल के थोड़ी देर चला दिया था। अभी नीचे रह गई हैं डली डली सी, वो भी तब तक अच्छे से घुल जाएंगी दूध में, तब तक मैं गैस साफ़ कर लेती हूँ। गैस चूल्हा तो साफ़ करना ही पड़ता है, कुछ ना कुछ गिरता ही रहता है। जब पूरा दिन इस पे काम करते हैं तो कुछ ना कुछ गिरता ही रहता है और इसको हम साफ़ ही रखते हैं। वैसे साफ़ ही रखना चाहिए, जब हम इसमें खाना बनाते हैं तो अच्छे से साफ़ ही रखना चाहिए इसको। तो अभी बस मैं इसको साफ़ करने के बाद दूध दे दूँगी बच्चों को। यहीं पर बच्चे बैठे हुए हैं, टीवी देख रहे हैं, पिक्चर देख रहे हैं अपनी फेवरेट, उनकी फेवरेट एक ही पिक्चर है। <laughs> बच्चों को दूध दे दिया है, पीने लग रहे हैं। अभी मूवी भी देख रहे हैं साथ के साथ, इनके पापा भी देखने लगे थे यहीं पे बैठ के। और ये पिक्चर कौन सी देखते हैं ज़्यादा, मेला, रोज़ मेला पिक्चर आती रहती है और ये इसे रोज़ ही देखते हैं। अगर इन्हें पता चल जाए मेला मूवी आ रही है तो बिल्कुल नहीं छोड़ते, रोज़ ही देखते हैं। पता नहीं इन्हें क्या पसंद है, रोज़ एक ही एक मूवी देख के बोर भी नहीं होते। तो फ्रेंड्स, वीडियो का मैं यहीं पर एंड कर लेती हूँ। मुझे नहीं लगता कि मैं बाद में एंड कर पाऊँगी, बहुत ज़्यादा शोर शराबा रहता है पंखों का, तो इस वजह से मैं अभी वीडियो का एंड कर रही हूँ। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मुझे कमेंट भी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।